तो आज पहला दिन था आज bastar fighter के एडमिट कार्ड लेने का, और पहला दिन देखिए काफ़ी ज़्यादा भीड़ उत्साह नज़र आई इतनी बारिश में। आप देख सकते हैं कि बारिश में भी यहाँ पर लाइन लगे हुए हैं और एडमिट कार्ड मिल रहा है। और जितने भी कैंडिडेट्स हैं वे अपने एसपी कार्यालय में जा सकते हैं, वहाँ पर आपका एडमिट कार्ड मिलेगा। यह कांकेर का है और आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा भीड़ है। आज पहला दिन था और आपका चौदह तारीख तक के आपका एडमिट कार्ड लेना है। और जो एडमिट कार्ड आप फिजिकल के टाइम पर लेकर गए थे वो लेकर जाना ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर बता रहे थे कि जो पुराना एडमिट कार्ड है उसको जमा करना है, उसके बदले आपको न्यू एडमिट कार्ड मिलेगी। और कई कैंडिडेट्स यहाँ पर एडमिट कार्ड घुमा चुके हैं और वो छोटा वाला पावती लेकर गए थे, जो फिजिकल से पहले जो मिला हुआ था छोटा वाला वो लेकर गए थे, तो उनका एडमिट कार्ड नहीं दिया जा रहा है। तो उनका एडमिट कार्ड आपको लास्ट दिन दिया जाएगा, तो आप लास्ट डे जाकर पता कर सकते हैं अपना एडमिट कार्ड। तो अगर आपके पास है तो आप जाइए, अगर आपके पास नहीं है तो भी जाइए, आप जाके पता कर सकते हैं वहाँ पर। पर वहाँ पे वही बताया जा रहा था कि आपका जो एडमिट कार्ड नहीं है तो आपको लास्ट डे बुलाया जाएगा, तो आप उस दिन जाकर जमा कर सकते हैं और एडमिट कार्ड ले सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि आपको एडमिट कार्ड कैसा मिल रहा है वहाँ पर, तो देखते हैं उसके बारे में डिटेल। तो आपको इस प्रकार से एडमिट कार्ड मिलेगी वहाँ पर। जो आपका जो रोल नंबर है वो आपका जो पुराना रोल नंबर है वही रोल नंबर आपका यहाँ पर भी है, तो आपको वही रोल नंबर से मिलेगा एडमिट कार्ड। आप देख सकते हैं यहाँ पर। और आप यहाँ पर देखिए और कुछ नया चीज़ें, आपका जो सेंटर है, जो लिखित परीक्षा का आपका जो सेंटर है वो बताया गया है यहाँ पर। जैसे कि इनका बताया गया है शासकीय Narhardev higher secondary school Kanker, तो इनका सेंटर यहाँ पर है। और जो लिखित परीक्षा डेट है वो है सत्रह को। अब देखिए यहाँ पे लिखित समय वो भी बताया गया दस बजे से बारह बजे तक। लिखित परीक्षा केंद्र पहुँचने का समय है आठ बजे। आप देख सकते हैं यहाँ पर आठ बजे बताया गया, क्योंकि आपका जो बायोमेट्रिक होना है वो आठ बजे स्टार्ट हो जाएगी वहाँ पर, तो आप जल्दी जाने की कोशिश करें आपके एग्ज़ाम सेंटर पर। तो नीचे देखते हैं यहाँ पर आपको क्या-क्या निर्देश दिखाया गया, तो आप देखिए यहाँ पर। तो देखते हैं यहाँ पे निर्देश। तो पहला दिखाया परीक्षा स्थल में प्रवेश पत्र लेकर उपस्थित होना है, तो ये अनिवार्य है। और जो भी हाँ, तो आपको यहाँ पे बताया गया है मेन चौथा, प्रवेश पत्र के बार कोड क्यू आर कोड को विरूपित करने पर आपको परीक्षा में अयोग्य घोषित किया जाएगा। और ये आपका जो बार कोड दिखाई दे रहा है यहाँ पे, उसे आपको मोड़ना नहीं है, ना स्क्रैच करना है, क्योंकि आपका जो भी डेटा है वो बार कोड से ही दिखाई देता है। तो आप इस बार कोड को ना मोड़ें ना स्क्रैच करें।
नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे, तो आइए देखते हैं पाँचवें नंबर, जो आपकी लिखित परीक्षा का प्रश्न पत्र होगा वो वस्तुनिष्ठ प्रकार का या ऑब्जेक्टिव प्रकार का वह होगा। जो आपकी जो लिखित परीक्षा है वो वस्तुनिष्ठ वाली होगी, ऑब्जेक्टिव वाली होगी। उसमें देखिए इसमें बताया गया है जो डिटेल, जो ऑब्जेक्टिव वाली होगी जिसमें चार विकल्प होंगे, जिसमें से इसमें से आपको जो आंसर सही है तो उसको भरना है, ये ऐसे पूरा भरना है, वो वाला है। और जो आपकी जो पेपर है वो पचास नंबर का होगा और चार विकल्प होंगे, चार विकल्प में एक सही करेंगे तो एक नंबर आपको मिलेगा, एक नंबर का एक क्वेश्चन। तो आइए देखते हैं सेवेंथ। तो इसमें आपको ले जाना है बाल पेन, वो भी काले कलर का। आपको यहाँ पे बताया गया कि आपको काला पेन ही लेकर जाना है, बाल पेन होनी चाहिए, वो जेल वाली पेन नहीं होनी चाहिए, आपको बाल पेन लेके ही जाना है। और बाल पेन से ही काला की जाएगी आपकी जो M O M R sheet है वो जो मिलेगा उसमें आपको काला कलर से ही आपको भरना है उसे। आठवां, अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र में समय से दो घंटे पूर्व उपस्थित हूँ। आपको पहले जाना है क्योंकि आपका बायोमेट्रिक होना है वहाँ पर। और देखिए इसमें बताया भी गया है नौवां में, परीक्षा केंद्र के गेट पर बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के बाद ही आपका परीक्षा होना है, मतलब कि आपकी जो बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होगी उसके बाद ही आप परीक्षा में बैठ पाएंगे। और यहाँ पे अभ्यर्थी के हस्ताक्षर है, तो वही सब चीज़ दिखाया गया है। आप इसे देखिए, आपका एडमिट कार्ड में यह दिया जाएगा, तो आप उससे पढ़िए और फॉलो करिए। इसी एडमिट कार्ड के अनुसार आपको जो आपकी जानकारी इसमें दी गई है वैसा ही आपको करना है। आपको इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा चीज़ नहीं ले जाना है। आपका जो एडमिट कार्ड के अलावा आपको बस पेन लेके जानी है, बाल पेन, एडमिट कार्ड बस। और आपकी जो बायोमेट्रिक होनी है वो स्टार्टिंग में होगी आपकी बायोमेट्रिक, उसके बाद ही आप पेपर में बैठेंगे। तो आपके सभी ज़िले का ऐसा ही आएगा एडमिट कार्ड। और आपका जो रोल नंबर है वो चेंज नहीं हुआ है, वही रोल नंबर है। तो देखिए इसमें आप देख सकते हैं डेट है आपका वही सत्रह सात दो हज़ार बाईस, सभी ज़िलों में होनी है। आठ बजे तक पहुंच जाइए आप। तो देखिए, और जो आपकी जो फ़ोटो है वो आपकी चेस्ट नंबर, जब आप फिज़िकल के टाइम गए थे तो उस समय जो स्कैन किया गया था, फ़ोटो लिया गया था, वही फ़ोटो आपकी एडमिट कार्ड पर है। तो आप देखिए जो आपका स्कैन जो हुआ था, आपका जो चेस्ट नंबर, वही वाला फ़ोटो डला हुआ है इसमें। और नीचे अभ्यर्थी का हस्ताक्षर है इसमें। तो यहाँ पर कैंडिडेट का सिग्नेचर होगा। तो आप कैसे लगी जानकारी आप देख सकते हैं, यही सब चीज़ें आपका। तो आपको ये एडमिट कार्ड मिलेगी। तो ऑल द बेस्ट आप सभी को, आपके सभी ज़िले में मिल जाएगा आपका जो स्टार्ट हो गया। तो आप जाके अपने एसपी कार्यालय में पता कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे और आ, मुझे नहीं मिल पा रहा है यहाँ पे पीडीएफ वगैरह कहीं से कुछ बाकी ज़िलों का, तो मुझे कांकेर ज़िले का ही मिल पाया, तो मैं कांकेर ज़िले का ही बना पा रहा हूँ। तो देखिए आप, क्योंकि आपका वो स्टार्ट हो चुका है आपका जो एडमिट कार्ड वाला, तो आप लेट ना करें, आप जल्दी से जल्दी जाएं। और बारिश का मौसम है, तो भी आप जाइए, क्योंकि आपके पास समय बहुत कम है तैयारी करने के लिए, क्योंकि आपको दिन भर लाइन नहीं लगना है वहाँ पे। आपका, आप जितना जल्दी हो सके तो आप वहाँ पे अपना एडमिट कार्ड ले लें और अपनी पेपर की तैयारी अच्छे से करें। उसके लिए आपके पास बहुत ही कम समय बाकी है अभी। तो धन्यवाद।